हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका sure success academy में स्वागत है। जैसा कि आपको बताया कि हम मध्य प्रदेश जीके पढ़ रहे हैं बहुत ही आसान भाषा में ट्रिक के साथ, और पिछले लेक्चर से हमने जो है मध्य प्रदेश की नदी घाटी योजना स्टार्ट की थी और हमने उसमें जो है चंबल परियोजना और नर्मदा घाटी परियोजना जो है पढ़ी थी, जो जो आपको मुझे पूरी आशा है कि आपको समझ में आई होगी। चलिए अब हम बात करते हैं, कुछ छोटी छोटी परियोजनाएं हैं। इस वीडियो में हम कुल बारह परियोजना पढ़ने वाले हैं। बारह परियोजनाएं छोटी छोटी, बहुत ही आसान ट्रिक के साथ। और मेरा पूरा विश्वास है कि जिसने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया इस वीडियो को पूरा देखने के बाद हंड्रेड इन वन परसेंट अगर वो तैयारी कर रहा है तो सब्सक्राइब करके ही जाएगा। इतना आ, मैंने प्रयास किया है इन योजनाओं को आसान से समझाने के लिए। तो देखिए स्टार्ट करते हैं हमारी तीसरी परियोजना बाण सागर परियोजना। देखिए क्या ट्रिक है, बाण बाण सागर परियोजना कहाँ पे है? सोन नदी पे। तो बाण कौन सा है? सोने का बाण है। बाण काय का है? जो धनुष बाण होता है ना, तो बाण काय का है? सोने का है। प्रारंभ हुई उन्नीस सौ उन्यासी में। तो देखिए बाण, बाण जो है सोने का है, सात नौ उन्यासी कैसे लिखते हैं? सात नौ, सात नहीं लाना है। बाण जो सोने का है, बाण जो सोने का है, सात नहीं लाना है। क्यों नहीं लाना है? देखिए किस बांध पे बनी है? शहडोल जिले के देवलोंद नामक स्थान पे। तो देखिए देवलोंद में क्या आ रहा है? देव आ रहा है। बाण है सोने का, बाण है सोने का, साथ नहीं लाना है क्योंकि देव स्थान है। देव स्थान है, ये मंदिर है, मस्जिद है, कोई भी हो सकता है, कोई भी धार्मिक स्थल होता है, वहाँ पे आपने देखा होगा कि किसी प्रकार का हथियार लाने की इजाज़त नहीं होती है ना, ताकि सुरक्षा के दृष्टिकोण से याद रखा जा सके। और साथ ही जो है सोने का बाण है तो चोरी होने का भी डर है। तो बाण सोने का है, साथ नहीं लाना है क्योंकि देव स्थान है, धार्मिक स्थल है। ठीक है, अब जो लोग सीधे होंगे, सीधे होंगे, सीधे रहे होंगे, सीधे रहे रीवा, सीधे रे, सीधे रे, सीधा, सीधी रीवा। लाभान्वित जिला कौन सा है? सीधी और रीवा। जो लोग सीधे रहेंगे वो इस बात को बिल्कुल ध्यान में रखेंगे और सोने का बाण नहीं लाएंगे। ठीक है, अब ये किस राज्य में है, किस राज्य में है? तो आपको मैंने आप सोन नदी पढ़ाई थी, नर्मदा, चंबल और सोन मध्य प्रदेश की तीसरी सबसे बड़ी नदी है। और निकलती कहाँ है? अमरकंटक से निकलती है। कहाँ से निकलती है? अमरकंटक से निकलती है। और कहाँ जाती है? यमुना में। कहाँ चली जाती है ये नदी? गंगा में चली जाती है और गंगा में बिहार में चली जाती है। तो सोन नदी के बारे में बताया था। तो सोन नदी को आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार में बहती है। तो योजना भी किस राज्यों की संयुक्त योजना है? एमपी, यूपी और बिहार की है। ठीक है, तो देखो याद हो गई आपको ट्रिक। बाण, बाण काय का है? सोने का है। सात नौ, सात नहीं लाना है। क्यों? क्योंकि देव स्थान है और सीधे लोग जो रहे होंगे, सीधे लोग, सीधी रीवा, सीधे लोग जो रहे होंगे इस बात को मानेंगे। और सोन नदी जो है एमपी, यूपी और बिहार में बहती है। और उत्पादन क्षमता कितनी इसकी? चार सौ पच्चीस मेगा मेगावाट। चार पच्चीस मिल के सौ बनता है। ये देखिए ध्यान से, चार पच्चीस मिल के सौ बनता है। चार बार पच्चीस जोड़ लो, पच्चीस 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 पच्चीस, तो कितना बन जाएगा? सौ। तो I hope आपको समझ में आई होगी बाण सागर परियोजना। ठीक है, तो आप एक बार छुपा के पूछ लेता हूँ। बाण, बाण, बाण काय का है? सोने का, तो सोन नदी पे है। बाण काय का है? सोने का, सोन नदी पे है। ठीक है, नहीं लाना है, सात नहीं लाना है मतलब उन्नीस सौ उन्यासी, सात नहीं लाना है मतलब उन्नीस सौ उन्यासी। ठीक है, और क्यों नहीं लाना है? क्योंकि देवलोन नामक स्थान पर, देव, देव का जो स्थान है वहाँ पे अलाउ नहीं है। चार सौ पच्चीस मेगावाट इसकी क्षमता है, चार पच्चीस मिलके सौ बनाता है।
और सीधे लोग इस बात को, सीधे लोग रहे होंगे इस बात को मानेंगे, सीधी रीवा जिले में बनाया गया है और एमपी यूपी बिहार की संयुक्त परियोजना है। ठीक है, आगे बढ़-, बढ़ते हैं। अगली है राजघाट परियोजना। इसकी क्या ट्रिक है? देखिए राज, राज करना है आपको। राज कौन करता है? महिलाओं का राज है इस दिन, इस, इस देश में महिलाओं का राज है। महिलाओं के लिए बहुत सारी योजनाएं चल रही, महिलाओं का राज है। तो राज किसका है? माता टीला परियोजना। मतलब राजघाट परियोजना का अन्य नाम क्या है? माता टीला। राज किसका है? माता जी का। टीला माता जी का है। राजघाट किसका है? राज किसका है? माता का है। ठीक है, और माता में भी कौन सी माता? रानी लक्ष्मीबाई, है ना। रानी लक्ष्मीबाई जो माता है उनका राज है। अब राज क्यों है? क्योंकि उन्होंने बेत मारे हैं अंग्रेज़ों को, अंग्रेज़ों के, है ना, लोहे के चने चबवा दिए थे, बेत मार मार के, लकड़ी मार मार के अंग्रेज़ों को दबा के रखा, इसलिए अंग्रेज़ डरते थे महारानी लक्ष्मीबाई से। देखिए याद कैसे करेंगे, राज किसका है? माता जी का है। माता कौन सी? सबसे सर्वश्रेष्ठ माता रानी लक्ष्मीबाई। क्यों राज करा, क्यों राज कर रही है ये? क्योंकि इन्होंने बेत मार मार के अंग्रेज़ों को सुधार दिया। अच्छा, 1971 में प्रारंभ हुआ, 1971, तो सात एक, सात एक या एक सात, एक सात, ठीक है। तो इन्होंने एक साथ, एक साथ सारे अंग्रेज़ों पे राज किया, राज किया एक साथ, एक साथ, बेत मार मार के माता ने, कौन सी माता ने? रानी लक्ष्मीबाई ने, ठीक है। और एक चीज़ और याद रखना है आपको, एशिया का सबसे लंबा रेत बैरियर, बैरियर मतलब जो, अ, अवैध रूप से जो उत्खनन होता है रेत का, उसको रोकने के लिए, उसको रोकने के लिए जो है 11 किलोमीटर लंबा एक बैरियर बनाया गया है, उसको छुपाया गया है उसकी रक्षा के लिए। तो एशिया का सबसे बड़ा लंबा रेत बैरियर कहाँ पे है? तो आप बताएंगे राजघाट परियोजना पे। क्लियर है, समझ में आ रहा है? तो राज किसका है? माता का है। माता कौन सी? रानी लक्ष्मीबाई। कैसे राज किया? बेत मार मार के। किसको? अंग्रेजों को। और एशिया का सबसे लंबा रेत बैरियर कहाँ है? यहीं पे 11 किलोमीटर। किसकी संयुक्त परियोजना है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। ये कैसे याद करेंगे? ये इसलिए याद करेंगे क्योंकि मैंने आपको बेतवा नदी बताई थी और बेतवा नदी के बारे में बताया था कि रायसेन जिले के, रायसेन जिले के बेतवा नदी जो है रायसेन जिले के कुमरा गांव से निकलती है और कहाँ जाती है? उत्तर प्रदेश में यमुना नदी में चली, चली जाती है, ठीक है। हमीरपुर यमुना में चली जाती है, मैं आपको बता चुका हूँ। मैंने अगर आपने नहीं देखा है तो मैंने 19 नदियाँ आपको पढ़ाई है बिल्कुल अच्छी आसान ट्रिक भाषा में, तो आप पिछले वीडियोस देख सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं हलाली परियोजना। हलाली, हलाल का मतलब होता है काटना, बलि देना। हलाल का मतलब होता है, उर्दू वर्ड है बलि देना, काटना। तो देखिए हलाली परियोजना किस नदी पे है? हलाली नदी पे, तो इसमें कोई टेंशन ही नहीं है। हलाली परियोजना हलाली नदी पे, ये तो वैसे ही याद हो गया, ठीक है। अब हलाल कौन करेगा? तो जो वीर होगा, जिसमें ताकत होगी, है ना। बहुत सारे लोग जो बलि होती है तो देख के ही बेहोश हो जाते हैं, तो वो हलाल नहीं कर सकते। हलाल कौन करेगा? इसमें ताकत होगी। तो विदिशा का वी ले लो और रायसेन का रा ले लो। लाभान्वित जिले कौन से? विदिशा और रायसेन। तो वीरा, जो वीर लोग होंगे वही हलाल करेंगे, जो वीर लोग होंगे वही बलि देंगे, है ना। और वीर कौन है? सम्राट अशोक। सम्राट अशोक, अशोक राजा के बारे में सुना है, नाम ही सम्राट है, जिसने पूरे भारत पे राज किया है, ठीक है। तो हलाली, हलाली परियोजना हलाली नदी पे है। हलाल कौन करेगा? जो वीर होगा, ताकतवर होगा। विदिशा रायसेन, वीरा, जो वीरा होगा वो जो है हलाल करेगा। और वीर कौन है? सम्राट अशोक सागर, ठीक है। अगला उर्मिल परियोजना और सिंहपुर बैराज, इन दोनों को एक साथ देखना है। उर्मिल, उर्मिल परियोजना और सिंहपुर बैराज। देखो उर्मिल परियोजना उर्मिल नदी पे है, उर्मिल परियोजना उर्मिल नदी पे, तो याद करने की जरूरत ही नहीं है। जैसे हलाली परियोजना हलाली नदी पे, उसी प्रकार से उर्मिल परियोजना उर्मिल नदी पे। उर्मिल तो अरे मिल, देखो कैसे याद रखेंगे, अरे मिल तो उसने बोला कहाँ मिले यार, कोई देख लेगा तो, तो उसने बोला छतरपुर, छत पे मिल, अरे मिल छत पे मिल, उर्मिल परियोजना अरे मिल छत पे मिल, ठीक है। और किसकी संयुक्त परियोजना है, एमपी और यूपी की। और ये याद रखना है आपको कि साठ परसेंट जो है इसका जो भी लाभ है वो मध्य प्रदेश ले रहा है और चालीस परसेंट कितना ले रहा है उत्तर प्रदेश। जनरली पचास पचास परसेंट होता है, लेकिन जो अलग से ही अलग अलग इनके सेपरेशन किए गए हैं वो महत्वपूर्ण है कि साठ परसेंट इसका पानी और जो विद्युत है वो यूज़ करेगा मध्य प्रदेश और चालीस परसेंट ये करेगा। तो अरे मिल कहाँ पे मिल, छत पे मिल, एम पी यू पी साठ चालीस। सिंहपुर बैराज, सिंहपुर बैराज परियोजना भी उर्मिल नदी पे, केवल मध्य प्रदेश का लाभ ले रहा है। और अरे मिल छत पे मिल, तो कैसे याद रखेंगे, अरे मिल, अरे मिल उर्मिल, अरे मिल में तुझे राज की बात बताऊंगा, उर्मिल बैराज, सिंहपुर बैराज परियोजना है ना, देखो याद कैसे करेंगे, उर्मिल, अरे मिल कहाँ पे मिल, है ना, छत पे मिल, क्यों, मैं तुझे एक राज की बात बताऊंगा। राज की बात क्या बताना है कि साठ चालीस का अपन दोनों बांट लेंगे आपस में, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, इसके बाद जो अगली परियोजना है हमारी, सात परियोजना हो चुकी है, अगली जो परियोजना है वो हमारी, चलते हैं छोटी छोटी परियोजनाएं पढ़ रहे हैं हम, अपर नर्मदा परियोजना, अपर नर्मदा परियोजना। तो देखिए अपर नर्मदा नाम में क्या आ रहा है, नर्मदा, तो कौन सी नदी पे होगी, नर्मदा नदी पे होगी, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, नाम में नर्मदा आ रहा है। अच्छा अपर, अपर यानी ऊपर, कोई चीज़ ऊपर होती है तो हम क्या करते हैं, है ना, लाभान्वित जिला कौन सा है इसका, डिंडोरी, तो हम डोरी बांध देते हैं, डोरी कहाँ बांधते हैं, ऊपर ही बांधते हैं ना, कपड़े वगैरह सुखाते हैं। तो देखो कितना आसान भाषा में मैंने आपको बता दिया है। अपर नर्मदा, नर्मदा परियोजना नर्मदा नदी पे होगी, अपर मतलब ऊपर है तो ऊपर क्या बांधोगे, डोरी बांधोगे। आगे बढ़ते बढ़ते हैं, रानी अवंतीबाई बरगी, रानी अवंतीबाई परियोजना, रानी अवंतीबाई परियोजना। तो देखो बा से बाई और इसका एक और नाम है बरगी परियोजना। जनरली कई जगह पूरा एक साथ नाम आता है, रानी अवंतीबाई बरगी परियोजना, तो बा से बाई, ब से बरगी, तो रानी अवंतीबाई बरगी परियोजना है ना, एक और नाम क्या है, बरगी। और ये भी क्या है, बरगी नदी है, नर्मदा नदी पर है, ठीक है। इसके लाभान्वित जिले कौन से है, जबलपुर, मंडला, सिवनी, नरसिंह, है ना। तो जबलपुर का ज ले लो, मंडला का म ले लो, सिवनी का सी ले लो, नरसिंह का नाम, तो क्या होगी, जम सीन, जम के सीन, सीन करना मतलब देखना। अब देखो रानी अवंतीबाई बरगी, बरगी मालवी में बोलते हैं जलने को, बरीगी, बरीगी या जल गई। तो अवंतीबाई जल रही थी, तो लोग इतने खतरनाक हो चुके हैं कि भैया अवंतीबाई को बचाया नहीं, उन्होंने जम के सीन देखा और उनका वीडियो बना के वायरल कर दिया। अवंतीबाई बरगी जल रही थी तो उनका जम के सीन बनाया, जम के सीन, जबलपुर, मंडला, सिवनी, नरसिंह, जम के सीन बताया, बनाया ना कि उनको बचाया। तो ये आपको याद होगी। ओंकारेश्वर परियोजना आपको पता होना चाहिए, मैंने आपको नर्मदा नदी पढ़ाई थी, उसके तट पे बसे शहर जो आपको बताए थे सोलह शहर, उसमें ओंकारेश्वर भी था, महेश्वर भी था। तो ओंकारेश्वर परियोजना भी नर्मदा नदी पे है और महेश्वर परियोजना भी नर्मदा नदी पे, दोनों साथ याद रखिए, ओंकारेश्वर भी नर्मदा पे और महेश्वर भी नर्मदा पे। याद करने की आवश्यकता है, नर्मदा नदी डिटेल में पढ़ाई मैंने। और ओंकारेश्वर कहाँ आता है, खंडवा में, आपको पता है। ओंकारेश्वर खंडवा में आता है और महेश्वर कहाँ आता है? खरगोन में आता है। तो इसमें कोई ज़्यादा याद करने की जरूरत नहीं। हाँ, ओंकारेश्वर परियोजना की जो उत्पादन क्षमता है वो देख लीजिए, पाँच बीस है ना, पाँच सौ बीस मेगावाट है। आगे बढ़ते हैं, तवा परियोजना और कोलार, इन दोनों को साथ याद रखिए। तवा परियोजना और कोलार, इन दोनों का लाभान्वित जिला कौन सा है? होशंगाबाद। दोनों साथ याद करने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, तवा परियोजना और कोलार परियोजना का जो लाभान्वित, जो लाभान्वित जिला है होशंगाबाद। अब देखिए तवा, तो नदी कौन सी? तवा नदी पे है। और कोलार परियोजना कौन सी नदी पे है? कोलार नदी पे। देखो तो तवे कोला, तवा होता है तवा जिसमें रोटियां बनाते हैं और काला काला तवा, तवे को ला, तवे को ला, है ना, तवा, तवा परियोजना तो तवे को ला, तवे को ला, तो अगर तवे को लाओगे तवा तो गर्म होगा, आपके होश उड़ जाएंगे, समझ में आ रहा है। तवा परियोजना तवी ना तवा नदी पे है और कोलार परियोजना भी कोलार नदी, कोलार नदी पे है। तो तवा को ला, तो अगर तवे को लाओगे या तवे पे आप बैठ जाओगे तो आपके क्या उड़ जाएंगे? होश उड़ जाएंगे, है ना, हाथ जल जाएगा आपका। चलिए आखिरी परियोजना पढ़ते हैं इस वीडियो की, मान परियोजना। मान परियोजना किस नदी पे है? मान नदी पे। देखो ये पूछेगा नहीं कभी भी मान परियोजना किस नदी पे, ऐसी परियोजना पूछेगा जो किसी अन्य नदी पे है ना, लेकिन फिर भी हमें लाभान्वित जिला तो पढ़ना है। तो मान परियोजना किस नदी पे है? मान परियोजना पे। अब देखिए मान जा, अगर मना किया तो धार, धार से काट दूंगा, बोलते हैं ना, कोई धमकी देता है ना, मान जा भैया मान जा, क्यों? अगर तूने मना करा ना, मना कर दिया तो धार से काट दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों ये बारह परियोजनाएं हमने देखी, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको पसंद आई होगी, और जिसने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करेंगे, और आपको पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।